हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हमारे पास Solutions का नेक्स्ट लेक्चर है। तो बच्चों लास्ट क्लास में ना हम लोगों ने देखा था कि जब हम किसी solvent के अंदर एक non volatile solute ऐड करते हैं तो उसका freezing point लो हो जाता है। तीन Colligative Properties हम लोगों ने पढ़ ली है। सबसे पहली थी relative lowering in vapour pressure, non volatile solute डालूंगी तो vapour pressure कम हो जाएगा। दूसरी हम लोगों ने पढ़ी थी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, कि अगर non volatile solution, non volatile solute डालूंगी तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो बढ़ जाएगा। फिर हम लोगों ने इस ग्राफ के थ्रू बहुत अच्छे से समझा था कि कैसे एक non volatile solute को डालने पर उसका freezing point कम हो जाता है। इस ग्राफ के थ्रू मैंने आप लोगों को समझाया था। मैंने एक डेफिनेशन बताई थी आप लोगों को कि freezing point को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं। जब solvent का vapour pressure, vapour pressure of solute या फिर लिक्विड का जो vapour pressure होता है वो सॉलिड के vapour pressure के इक्वल होता है। When vapour pressure of liquid is equal to vapour pressure of solid। मैंने बोला था वो जो बचपन में डेफिनेशन पढ़ते थे कि जिस टेम्परेचर पे लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो जाए उसको भूल जाओ, वो बिल्कुल फर्जी डेफिनेशन थी। एक्चुअल डेफिनेशन यही है कि जब लिक्विड का vapour pressure सॉलिड के vapour pressure के इक्वल होता है वही कहलाता है freezing point. अब जरा इस ग्राफ को दोबारा से एक बार बता देती हूँ ताकि आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाए, है ना। चलो बहुत बढ़िया। देखो ये solvent का कर्व था, ये सॉल्यूशन का कर्व था। अब ऐसा क्यों होता है, solvent का ऊपर क्यों है, सॉल्यूशन का नीचे क्यों है, नहीं बताऊंगी फिर से। अगर कंफ्यूजन है तो पिछला लेक्चर देख सकते हो, वहां पे मैंने बहुत बार आप लोगों को बताया है, है ना। तो देखो solvent का vapour pressure ज्यादा है, सॉल्यूशन का vapour pressure कम है, इसलिए ग्राफ इस तरीके का है। अब मैंने एक चीज और बोली थी कि एक सॉल्यूशन के अंदर क्या क्या प्रेजेंट है बच्चों, एक तो मेरे पास non volatile, एक मेरे पास प्रेजेंट है non volatile solute, और दूसरा मेरे पास प्रेजेंट है क्या, solvent. क्या प्रेजेंट है बच्चों, solvent. तो अगर मैं सॉल्यूशन को फ्रीज कराऊंगी तो सॉल्यूशन को फ्रीज कराने पर सिर्फ और सिर्फ जो मेरा solvent होता है ना वही फ्रीज होता है, और जो non volatile solute है वो एज इट इज रहता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को याद रखना, क्योंकि जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनमें इससे रिलेटेड एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन पूछा जाता है। पॉसिबल हुआ तो वो क्वेश्चन जरूर कराऊंगी आप लोगों को जब सारी Colligative Properties खत्म हो जाएगी, है ना।
तो देखो जब सॉल्यूशन को फ्रीज कराया तो उसमें से सिर्फ और सिर्फ solvent फ्रीज हुआ, उसमें से solute फ्रीज नहीं हुआ, है ना। तो जो फ्रोजन solvent होता है उसका कर्व कुछ इस तरीके का आता है। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस ग्राफ में से ना freezing point पहचानना है, प्योर solvent का freezing point और सॉल्यूशन का freezing point. तो कुछ भी नहीं करेंगे, बस जो डेफिनेशन गिवन है ना उसी के अकॉर्डिंग जाएंगे। Freezing point क्या होता है, जब लिक्विड का vapour pressure सॉलिड के vapour pressure के इक्वल आ जाता है, है ना। तो देखो यहाँ पे ये प्योर solvent है, ये सॉलिड है। तो जब लिक्विड का solvent का vapour pressure, जब लिक्विड का vapour pressure सॉलिड के इक्वल आए तो वो कहलाता है उसका freezing point. तो इस पॉइंट पर ही तो दोनों इक्वल आ रहे हैं, तो क्योंकि इस पॉइंट पर दोनों इक्वल आ रहे हैं, जिसके करस्पॉन्डिंग एक्स एक्सिस पे मैं टेम्परेचर मार्क कर सकती हूँ, तो जिस टेम्परेचर पर ऐसा होगा वो क्या कहलाएगा, वो freezing point ही तो कहलाएगा। और क्योंकि बच्चों मैं यहाँ पे प्योर solvent के freezing point की बात कर रही हूँ, प्योर solvent का मैं कर्व सॉलिड solvent के कर्व से मैच कर रही हूँ, तो ये किसका freezing point होगा, ये हो जाएगा freezing point of pure solvent. क्या हो जाएगा बेटा जी, freezing point of pure solvent. अब वही अगर मैं सॉल्यूशन का कर्व लूं जो ये पर्पल कलर का आपको दिख रहा है, अगर मैं इसको सॉलिड के कर्व से मैच करूं तो जिस पॉइंट पर इस सॉलिड का vapour pressure लिक्विड सॉल्यूशन के vapour pressure के इक्वल आ जाए वो कहलाएगा उसका freezing point ना। तो बच्चों जिस टेम्परेचर पर ऐसा हुआ, एक्स एक्सिस पे मैंने खींचा, एक्स एक्सिस पे ही तो टेम्परेचर है, तो जिस टेम्परेचर पर ऐसा हुआ वो टेम्परेचर क्या कहलाएगा, उसका freezing point कहलाएगा। तो क्योंकि सॉल्यूशन के कर्व के बारे में बात कर रही थी तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा बेटा जी, freezing point of solution. अब आप कर्व से ही देख सकते हो कि इस साइड अगर मैं मूव करूं एक्स एक्सिस में तो जो प्योर solvent का freezing point है, यानी कि जो टी एफ नॉट है वो इधर है, टी एफ इधर है, टी एफ नॉट इधर है, टी एफ इधर है। अगर टी एफ नॉट इधर है, टी एफ इधर है, अगर मैं इस साइड मूव कर रही हूं तो टी एफ नॉट ज्यादा है ना और टी एफ कम है। तो देखो यहाँ पे इस लाइन पे आप देख सकते हो कि जो टी एफ नॉट की वैल्यू है वो टी एफ से ज्यादा है, यानी कि प्योर solvent का जो freezing point होता है वो सॉल्यूशन से ज़्यादा होता है। प्योर solvent का freezing point सॉल्यूशन से ज़्यादा होता है। तो इसीलिए हम लोगों ने बोला कि जब भी किसी solvent के अंदर हम लोग non volatile solute को ऐड करते हैं तो उसका freezing point कम हो जाता है, है ना। आई होप आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा कि जब भी किसी solvent के अंदर non volatile solute डालूं तो उसका freezing point कम हो जाता है। तो बच्चों Colligative Property का नाम क्या था?
Colligative property का नाम था Depression in Freezing Point. तो नाम ही बता रही है हमें, है ना, कुछ भूलने की, कुछ भी समझने की जरूरत ही नहीं है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, बट पेपर में क्वेश्चन आए तो नाम ही तो बता रही है Depression in Freezing Point, यानी कि टी एफ नॉट क्या है, टी एफ से बड़ा है। तो अगर मुझे Depression निकालना हो, अगर मुझे Depression निकालना हो तो डेल्टा टी एफ क्या हो जाएगा? डेल्टा टी एफ क्या है? ये है Depression in Freezing Point, कि कितना Freezing Point कम हुआ है, Depression in Freezing Point. तो बस प्योर वाले को सॉल्यूशन वाले में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगी, आंसर आ जाएगा, है ना बच्चों। प्योर वाले को सॉल्यूशन वाले में से सब्ट्रैक्ट कर दूंगी, आंसर आ जाएगा। तो टी एफ नॉट में से टी एफ को माइनस कर दूंगी तो ये पता चल जाएगा कि कितना Freezing Point कम हुआ, कितना Freezing Point डिप्रेस हुआ। तो डेल्टा टी एफ किसके इक्वल आ जाएगा? T F naught minus T F के। अब बहुत सारे साइंटिस्ट तो थे ही जो इन सारी की सारी Colligative Properties पे काम कर रहे थे। बहुत सारे साइंटिस्ट थे जो इन सारी की सारी Colligative Properties पे काम कर रहे थे। तो Colligative Properties क्या होती है? जो कि इस बात पे डिपेंड करे कि solute का अमाउंट कितना है, जो कि इस बात पे डिपेंड करे कि मैं solute कितना ले रही हूं, इस पे डिपेंड नहीं करता कि solute कैसा है, है ना। तो बेसिकली क्योंकि डेल्टा टी एफ एक Colligative Property है, Freezing Point Colligative Property नहीं है। Colligative Property क्या है? Depression in Freezing Point. तो क्योंकि डेल्टा टी एफ एक Colligative Property है तो बहुत सारे साइंटिस्ट इस पे स्टडी कर रहे थे। तो उन्होंने फिर से, अ, फिर से उन्होंने एक ही बात बोली कि जो डेल्टा टी एफ होता है ना, वो सॉल्यूशन की मोलल कॉन्सेंट्रेशन के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है बेटा जी? सॉल्यूशन की मोलल कॉन्सेंट्रेशन। अब मोलल कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? मोलालिटी तो होती है ना। तो डेल्टा टी एफ किसके प्रोपोर्शनल है? मोलालिटी के। और हमें पता है कि जब भी हम लोग एक, एक हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटाते हैं तो कुछ ना कुछ constant आता है ना। तो यहां भी जब मैं एक प्रोपोर्शनैलिटी साइन प्रोपोर्शनैलिटी हटाऊंगी तो एक constant जरूर आएगा। तो जब हम इसको हटाते हैं तो जो constant होता है उसका नाम होता है के एफ। क्या होता है बेटा जी? के एफ। तो डेल्टा एफ क्या होता है? के एफ इंटू एम। क्या होता है? के एफ इंटू एम। ठीक है, डेल्टा टी एफ क्या होता है? के एफ इंटू एम। अब इस के एफ को हम लोग क्या बोलते हैं? देखो, जब बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन हो रहा था, जब बॉइलिंग पॉइंट में एलिवेशन हो रहा था तो उस constant को बोल रहे थे क्या? molal एलिवेशन constant, है ना। क्या बोल रहे थे? molal एलिवेशन constant. लेकिन अब तो Freezing Point में Depression हो रहा है, तो क्या बोलेंगे इसको? इसको हम लोग बोलेंगे molal depression constant. क्या बोलेंगे?
Molal depression constant. और molal depression constant के अलावा भी इसको हम लोग बोलते हैं cryoscopic constant. क्या बोलते हैं बेटा जी? Cryoscopic constant. तो केएफ को हम लोग cryoscopic constant भी बोलते हैं और मोलल एलिवेशन कांस्टेंट भी बोलते हैं, सॉरी molal depression constant भी बोलते हैं। अब फिर से इस केएफ के बारे में हम लोग थोड़ी सी बातें करेंगे, वही हम लोगों को काम में आएगी, है ना। तो अगर पेपर में वो आपसे पूछ ले, देखो बोर्ड्स में तो वो ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है, define what is molal depression constant, what are the units of molal depression constant, यही फर्जी फर्जी सवाल पूछता है। तो अगर वो आपसे पूछे कि इस केएफ की डिफाइन कैसे करोगे, है ना, तो हम फिजिक्स में ऐसे ही तो करते हैं, फिजिक्स बहुत पढ़ते हो आप लोग, कि जब भी ऐसे किसी कांस्टेंट को डिफाइन करना होता है तो दूसरी चीज को हम लोग क्या करते हैं, वन पुट कर देते हैं, है ना। तो अगर मैं सॉल्यूशन की मोलालिटी को वन कर दूं, सॉल्यूशन की मोलालिटी को वन कर दूं, है ना, इसको वन पुट कर दिया मैंने, मैंने बोल दिया कि सॉल्यूशन क्या है, वन मोलल है। तो अगर मैं सॉल्यूशन की मोलालिटी को वन पुट कर दूं तो डेल्टा टी एफ किसके इक्वल आ जाएगा, के एफ के इक्वल आ जाएगा ना। यानी कि अब मैं बोल सकती हूं कि molal depression constant is defined as, it is defined as depression in freezing point when the molality of solution is 1 molal, when molality of solution is 1 molal, है ना। इसी तरीके से इसको डिफाइन कर देंगे बात। अब बात करते हैं इसकी यूनिट के बारे में, है ना। चलो अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ केबी की यूनिट क्या होती है, जल्दी से बताओ। केबी की यूनिट मैंने आपको बताई थी, जल्दी से बताइए कि केबी की जो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट था उसकी यूनिट क्या होती है। मैंने आप लोगों को बताया था, हमने बहुत सारे क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे वहां पे। जो केबी की यूनिट होती है ना बच्चों, वही केएफ की यूनिट होती है, है ना। आप लोगों को याद होगा कि केबी की यूनिट होती है kelvin kilogram per mole. Yes very good, KB की यूनिट होती है केल्विन किलोग्राम्स पर मोल। तो यहाँ पे क्योंकि देखो डेल्टा टी एफ किसके इक्वल है, ये इक्वल है के एफ इंटू मोलालिटी के, यानी कि के एफ किसके इक्वल हो जाएगा, delta T F by molality के, है ना। अब डेल्टा टी एफ क्या होता है, टेम्परेचर डिफरेंस। तो जनरली इसको हम लोग केल्विन में लेके चलते हैं। मोलालिटी क्या होती है बच्चों, मोल पर केजी, तो केल्विन अपॉन मोल पर केजी, यानी कि यूनिट क्या हो जाएगी, केल्विन किलोग्राम्स पर मोल। क्या हो जाएगी, केल्विन किलोग्राम्स पर मोल। तो कुछ भी नहीं है, सिंपल सी यूनिट है कि केल्विन किलोग्राम पर मोल। बस यही बच्चों वाले क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं ना, बोर्ड्स में इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कोई ज्यादा हाई फाई पेपर नहीं आया, जहां तक मुझे याद है 2011 में बस थोड़ा सा ट्रिकी पेपर आया था। उसके बाद 9 साल में 2020, तक बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस आए। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर देखोगे जितना क्लास में पढ़ाया जाता है उससे बाहर कुछ भी नहीं है, है ना। तो इसीलिए जितना क्लास में पढ़ाया जा रहा है बस उसी के अच्छे से नोट्स बनाओ और उसी से पढ़ते रहो। बस समझ लो कि बोर्ड्स में आपके नंबर तो कहीं भी नहीं गए, है ना। अब देखो अगर मैं केएफ के बारे में बात करूं तो ये जो केएफ होता है ना, केएफ होता है ये एक पर्टिकुलर solvent पे डिपेंड करता है, ये एक पर्टिकुलर solvent पे डिपेंड करता है और ये solvent की करेक्टरिस्टिक होती है, यानी कि एक solvent के लिए एक केएफ की वैल्यू होगी, किसी पर्टिकुलर solvent के लिए किसी केएफ की वैल्यू होगी। लेकिन हम लोगों को पानी के लिए याद रखनी है, हम लोगों को वाटर के लिए याद रखनी है कि वाटर के लिए केएफ की वैल्यू क्या होती है। जैसे मैंने वाटर के लिए केबी की वैल्यू बताई थी ना, बताओ मुझे वाटर के लिए केबी की वैल्यू क्या थी, वैसे ही वाटर के लिए केएफ की वैल्यू भी हम लोगों को याद रखनी है। जो केबी की वैल्यू थी बच्चों वाटर के लिए वो थी 0.52 केल्विन किलोग्राम पर मोल, है ना। सिमिलरली पानी के लिए या फिर वाटर के लिए जो केबी की वैल्यू, केएफ की वैल्यू होती है 1.86 केल्विन किलोग्राम पर मोल। वेरी गुड, इसी तरीके से पढ़ते रहो, 1.86 केल्विन किलोग्राम्स पर मोल, है ना। वेरी गुड, इसी तरीके से पढ़ते रहिए, ठीक है। तो केबी की वैल्यू 0.52 और केएफ की वैल्यू होती है 1.86 केल्विन किलोग्राम पर मोल। तो हर solvent पे डिपेंड करेगा कि उसकी केएफ की वैल्यू कितनी है, क्योंकि हर solvent का जिस टेम्परेचर पे वो फ्रीज होगा वो डिफरेंट होता है, जिस टेम्परेचर पे वो बॉयल होगा वो भी डिफरेंट होता है। तो क्योंकि उनके बॉयल होने का टेम्परेचर डिफरेंट है, उनका freezing point डिफरेंट है, इस वजह से ये केबी और केएफ जो है वो बदल जाते हैं, है ना। तो मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था केबी और केएफ का, केबी का सिमिलर तरीके से केएफ का भी एक फॉर्मूला होता है। केबी का फॉर्मूला मैंने बताया था M R T B square, M R T B square divided by thousand into delta H vaporisation, है ना। ये फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया था। मैंने ये भी बोला था यूनिट्स का ध्यान रखना, ठीक है। अगर मेरे पास डेल्टा एच वेपराइजेशन जूल में है तो आपको आर जूल में लेना है, लेकिन वही बेटा जी अगर डेल्टा एच वेपराइजेशन कैलोरीज में है, क्योंकि क्या है एंथैल्पी तो होती है ना कि कितनी एंथैल्पी रिक्वायर्ड है अगर मुझे एक लिक्विड को वेपर में बदलना है, एक लिक्विड को वेपराइज कराना है, है ना। तो अगर डेल्टा एच वेपराइजेशन एनर्जी की यूनिट क्या होती है, जूल्स होती है, कैलोरीज होती है। तो अगर ये मेरे पास जूल्स में है तो फिर आर भी जूल्स में लेंगे, अगर ये कैलोरीज में है तो आर भी कैलोरीज लेंगे, कैलोरीज में लेंगे। उसके बाद मैंने बोला था कि मोलर मास यहाँ पे किस में होना चाहिए, ग्राम्स पर मोल में होना चाहिए। किस में होना चाहिए बेटा जी, ग्राम्स पर मोल में होना चाहिए।
अब देखो ये टीबी क्या था, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ solvent. बस यही सिमिलर एक्सप्रेशन ना आप लोगों का केएफ में कन्वर्ट हो जाएगा, आप लोगों का यही सिमिलर एक्सप्रेशन केएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे? केएफ क्या हो जाएगा, फिर से molar mass R into T F square. यहाँ पे मेरा टी एफ क्या हो जाएगा, freezing point of pure solvent. क्या हो जाएगा बेटा जी, freezing point of pure solvent, है ना, divided by thousand into delta H fusion. क्या हो जाएगा बच्चों, delta H fusion. Delta H fusion क्यों आएगा अब? क्योंकि यहाँ पे हम लोग फ्रीजिंग के प्रोसेस की बात कर रहे हैं, लिक्विड का सॉलिड से बदलना, जिसको हम लोग फ्यूजन का प्रोसेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, फ्यूजन भी बोलते हैं। तो कुछ भी नहीं किया, टीबी को टीएफ बना दिया क्योंकि freezing point की बात कर रहे हैं, वहां पे बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहे थे, है ना। यहाँ पे एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन था क्योंकि लिक्विड को वेपर में बदल रहे थे बॉइलिंग के प्रोसेस में, यहाँ लिक्विड को हम लोग सॉलिड में बदल रहे थे, इस वजह से बस हम लोगों ने डेल्टा एच फ्यूजन बना दिया। और फिर से मोलर मास की यूनिट ग्राम पर मोल में होनी चाहिए और आर की यूनिट डिपेंड करेगी किस पे, डेल्टा एच फ्यूजन यानी कि एंथैल्पी की यूनिट पे डिपेंड करेगी। जब मैं लास्ट में Colligative Properties खत्म कर दूंगी तो इसके और सारे क्वेश्चंस कराऊंगी, तब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने बात करी Depression in Freezing Point की। अब इसकी कुछ बहुत बढ़िया बढ़िया एप्लीकेशंस रहती है जो हम लोगों को पढ़नी है, जिसमें से थियोरेटिकल क्वेश्चंस जनरली आप लोगों से पूछा जाता है, है ना। अब आप लोग हिली एरियाज पे तो जाते ही होगे घूमने, है ना, हिली एरियाज पे सभी लोग घूमने जाते हैं, मनाली जाते हैं, यहाँ जाते हैं, वहाँ जाते हैं, और सब लोग गए भी होंगे। और आप देखते हो कि जब विंटर्स होती है उस टाइम पे ना वहाँ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बर्फ़ वहाँ पे, आ, स्नो जो होती है ना रोड पे पड़ी रहती है, है ना। और उस स्नो की वजह से बहुत कुछ मतलब होता है, लाइक रोड जाम हो जाती है और बहुत कुछ होता है। तो जनरली वहाँ पे लोग क्या करते हैं, ध्यान से सुनना, अ, ध्यान से सुनना, वहाँ पे लोग क्या करते हैं कि मतलब जो भी वहाँ पे लोग रह रहे थे ना उस स्नो को क्लियर करने की कोशिश करते हैं ताकि जो रोड्स ब्लॉक हो रही है वो सब क्लियर हो जाए। तो वो लोग क्लियर तो करते हैं, ठीक है, वो लोग स्नो को क्लियर तो करते हैं। कैसे करते हैं? वो क्या करते हैं, बस जिस रोड पे स्नो गिरी हुई है ना वहां पे क्या करते हैं, NaCl डाल देते हैं, ठीक है। क्या डाल देते हैं, NaCl डाल देते हैं, मतलब कि सड़कों पे या तो नमक डाल देते हैं या फिर कैल्शियम क्लोराइड डाल देते हैं, है ना। अब उन लोगों को ये तो पता है कि NaCl डाल दो तो बर्फ पिघल जाएगी, है ना, और रोड्स क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। लेकिन उनको, उन लोगों के माइंड में ना साइंटिफिक रीजन उन लोगों को नहीं पता कि ऐसा क्यों होता है। लेकिन आप लोगों को वो अब पता चल जाएगा कि क्यों वो लोग सोल्ट का या फिर कैल्शियम क्लोराइड का यूज करते हैं, है ना, क्यों यूज करते हैं। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि क्या हो रहा है ऐसा कि जब मैंने स्नो के ऊपर, जो स्नो सड़क पे पड़ी हुई है, अगर मैंने उस पे NaCl डाला, है ना, अगर मैंने उस पे NaCl डाला या फिर कैल्शियम क्लोराइड डाला तो वो बर्फ पिघल क्यों गई?
ऐसा कोई जादू थोड़ी हो जाता है कि NaCl डालते ही वो पिघल जाती है, है ना। उन लोगों को तो बस इतना पता है कि जब NaCl डाल देंगे ना तो रोड्स क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो देखो अब रीजन आप लोगों को पता चल जाएगा। अभी हम बहुत देर से पढ़ रहे हैं कहानी कि अगर मैं किसी solvent में non volatile solute डाल दूं तो उसका freezing point कम हो जाता है, है ना। बहुत देर से पढ़ रहे हैं हम लोग, उसका freezing point कम हो जाता है। ऑस्मोटिक प्रेशर नहीं, जो पढ़ाया वही प्रॉपर्टी लगेगी, ध्यान से सुनना जरा। पहले अगर मैं वहां पे, मतलब वाटर का freezing point क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। वाटर के अगर मैं freezing point की बात करूं, टी एफ नॉट के बारे में बात करूं, तो वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। अब अगर मैं, अगर मैं वाटर के अंदर एक non volatile solute डाल दूं, non volatile solute को ऐड कर दूं, तो होगा क्या, जो उसका freezing point है वो कम हो जाएगा। अब वो जीरो नहीं रहेगा, माइनस पांच हो सकता है, माइनस दस हो सकता है। अब कैसे पता लगेगा कि माइनस पांच होगा, माइनस दस होगा, वो डिपेंड करेगा कि आप कितना अमाउंट डाल रहे हो। अगर आपने सपोज करो थोड़ा सा डाला तो हो सकता है वो जीरो से माइनस टू पहुंच जाए, थोड़ा और डाला हो सकता है कि वो माइनस फाइव पहुंच जाए। यानी कि पानी अब जीरो डिग्री पे फ्रीज नहीं करेगा, पानी अब फ्रीज करेगा माइनस फाइव पे, माइनस टेन पे, है ना। किस पे, माइनस फाइव पे, माइनस टेन पे। तो एक तरीके से हुआ क्या, जब मैंने उस स्नो के ऊपर NaCl डाला, है ना, तो वाटर का freezing point जो कि पहले जीरो डिग्री सेल्सियस था, अब वो जीरो डिग्री सेल्सियस नहीं है, वो क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। हो सकता है वो माइनस टेन डिग्री हो गया हो, हो सकता है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री हो गया हो, डिपेंडिंग अपॉन कि मैं non volatile solute या फिर मैं NaCl या फिर कैल्शियम क्लोराइड उसमें कितना डाल रही हूँ, है ना। तो बेसिकली जब मैंने उसमें NaCl डाला तो उसका freezing point कम हो गया ना, यानी कि अगर आप टेम्परेचर वहां का जीरो डिग्री सेल्सियस है ना, तो उस टाइम पे बर्फ बर्फ नहीं रहेगी, बर्फ सारी की सारी पिघल जाएगी, बर्फ सारी की सारी मेल्ट हो जाएगी। बस यही इस चीज का एडवांटेज है जो वो लोग उठाते हैं। वो क्या करते हैं, उस स्नो के ऊपर क्या डाल देते हैं, NaCl डाल देते हैं या फिर कैल्शियम क्लोराइड डाल देते हैं। आप लोगों को इसका रीजन पता है क्योंकि आपने Colligative Properties पढ़ी है और जाके देखोगे हिली एरियाज में तो ऐसा ही होता है। जनरली रोड्स को क्लीन करने के लिए वो लोग क्या करते हैं कि किसी non volatile solute को ऐड कर देते हैं, जिसकी वजह से वाटर का freezing point कम हो जाता है। और अगर freezing point कम हो गया तो अब बर्फ बर्फ तो रहेगी नहीं, बर्फ तो पिघल जाएगी ना सारी की सारी, अनटिल अनलेस कि उसको इतना टेम्परेचर ना मिले तो। तो ये एक पहली एडवांटेज है कि हम वहां पे हिली एरियाज में रोड्स को क्लीन करने के लिए वहां पे NaCl या फिर हम लोग C A C L two क्यों डालते हैं, है ना। चलो बहुत बढ़िया। सेकंड एग्जाम्पल है उसका Antifreeze solution. जनरली हम लोग सॉल्यूट्स को हम लोग Antifreeze solutions की तरह भी यूज करते हैं। अब इसका क्या मतलब है, एंटी फ्रीज, देखो नाम ही कुछ बता रहा है ना, जो फ्रीज होने से रोक दे, है ना, जो कि फ्रीज होने से रोक दे। अब इसका क्या मतलब है कि भाई फ्रीज होने से ही रोक दिया, है ना। तो देखो जनरली हिली एरियाज में देखो, आप देखो जो हमारे व्हीकल्स होते हैं, व्हीकल्स में क्या होता है, एक रेडिएटर नाम की चीज होती है, रेडिएटर में पानी भरा जाता है, है ना। अब रेडिएटर में तो है पानी, अगर हिली एरियाज में जाएँगे वहाँ पे टेम्परेचर चल रहा है माइनस पांच, माइनस दस, है ना, तो जो रेडिएटर में पानी है वो तो फ्रीज हो जाएगा। और अगर रेडिएटर में पानी फ्रीज हो गया तो हमारे व्हीकल्स चल पाएँगे क्या? बिल्कुल नहीं चल पाएँगे, है ना। हमारे व्हीकल्स में रेडिएटर में तो पानी के सारा सारा का सारा फ्रीज हो गया और हम घूमने जा रहे थे तो वो भी सब खत्म, डिस्ट्रॉय हो गया। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, उस पानी को फ्रीज होने से बचाने के लिए रेडिएटर में हम लोग इन Antifreeze solution नाम की चीज डालते हैं, ठीक है। रेडिएटर में हम लोग Antifreeze solution नाम की चीज डालते हैं। अब इन Antifreeze solution में जनरली कुछ ही सिलेक्टेड चीजों को हम लोग यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ethylene glycol, जैसे कि ethylene glycol. अगर मैं आपसे पूछूँ कि बच्चों ethylene glycol का फॉर्मूला क्या होता है, तो किसी को पता है तो बताओ कि ethylene glycol का फॉर्मूला क्या होता है। तो इसीलिए ताकि रेडिएटर में वहाँ पे पानी फ्रीज ना हो, हम क्या करते हैं, उसमें ethylene glycol जैसा एक non volatile solute डालते हैं। और अगर non volatile solute डाला तो पानी का freezing point कम हो गया। डिपेंडिंग अपॉन कितना डाले, पांच ग्राम डाल रही हूँ तो थोड़ा सा कम होगा, सौ ग्राम डाल रही हूँ तो बहुत ज्यादा कम हो जाएगा ना। अब सपोज मैंने उसमें ethylene glycol इतना ज्यादा डाल दिया कि पानी का freezing point माइनस बीस पहुँच गया। अब चाहे उस जगह का टेम्परेचर माइनस पांच हो, माइनस आठ हो, माइनस दस हो, कोई बात नहीं, हमारे तो रेडिएटर्स में ethylene glycol डला हुआ है, पानी फ्रीज होगा नहीं और हम पूरी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं, है ना। तो बस इसी तरीके से होता है कि generally depression in freezing point का हम लोग हिली एरियाज में जनरली पानी के freezing point को हम लोग कम करने के लिए यूज करते हैं। ethylene glycol का फॉर्मूला अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, उसमें आप लोगों को समझ में आ जाएगा। चलो ये रहा इसका formula C two H six O two, very good, बहुत सही। इसका फॉर्मूला होता है C two H six O two. Generally इसको हम लोग बोलते हैं इथेन वन टू डाइओल, याद करके रख लो, इथेन वन टू डाइओल, ये स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है बच्चों, ये स्ट्रक्चर होता है इथेन वन टू डाइओल। इसको हम लोग ethylene glycol भी बोलते हैं, है ना। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारे पास दो एप्लीकेशंस थी freezing in depression in freezing point की।
अब हम लोग क्या करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन है, NCERT का ही क्वेश्चन है, तो जरा ध्यान से सुनिए और समझिए और करिए सॉल्व, है ना। तो क्वेश्चन है कि मैंने 45 ग्राम ethylene glycol लिया, ठीक है, 45 ग्राम ethylene glycol लिया, उसको 600 ग्राम पानी में डाल दिया। बस वो बोल रहा है कि तुम मुझे इतना बता दो कि freezing point depression कितना होगा। और जब मैंने पानी के अंदर वो ethylene glycol डाल दिया ना, उस टाइम पे जो नया सॉल्यूशन बना उसका freezing point क्या होगा, उसका freezing point क्या होगा। तो कुछ भी नहीं है, Colligative Property पता है ना, ऐसे ही तो क्वेश्चन आते हैं, हर चीज गिवन होती है, एक चीज मिसिंग होती है, वो निकालनी होती है, है ना। चलो करते हैं सॉल्व। देखो सबसे पहले पार्ट में मुझे क्या करना है, freezing point depression को कैलकुलेट करना है, है ना, यानी कि मुझे डेल्टा टीएफ कैलकुलेट करना है, ठीक है बच्चों। डेल्टा टीएफ क्या होता है, ये होता है केएफ इंटू मोलालिटी। क्या होता है, केएफ इंटू मोलालिटी, ठीक है। अब मोलालिटी भी मुझे पता है क्या होती है, केएफ की वैल्यू हमें पता है। देखो पानी ले रहे हैं ना solvent, केएफ की वैल्यू दी नहीं है, दी नहीं है, इसका मतलब यही कि हम लोगों को केएफ की वैल्यू याद होनी चाहिए। तो केएफ की वैल्यू कितनी है, 1.86, है ना। मोलालिटी क्या होती है, W2 by M2 multiplied by mass of solvent in KG, यानी कि W1 हमें चाहिए होता है किसमें, केजी में, तो ग्राम्स में होता है, तो ऊपर हम लोग बच्चों 1000 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना। अब कितना solute हम लोगों ने डाला, 45 ग्राम, 45 ग्राम हम लोगों ने डाला है ना, तो यहाँ पे W2 कितना हो जाएगा, 45 ग्राम हो जाएगा ना, है ना। अब ethylene glycol का मोलर मास चाहिए, जल्दी से मुझे बताओ आंसर कि ethylene glycol का मोलर मास कितना होता है। उससे पहले solvent का मास कितना गिवन है, 600 ग्राम, तो ये कितना है, 600 ग्राम है। बताइए मुझे ethylene glycol का मास कितना होता है। फॉर्मूला मैंने बता दिया है, स्ट्रक्चर अब बिल्कुल मत भूलना, बहुत काम आएगा आगे जाके, है ना। तो ethylene glycol का मास होता है 62 ग्राम्स, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो 1.86 multiplied by 45 multiplied by 1000 divided by 62 multiplied by 600, तो यहाँ दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। इसको जब सॉल्व करेंगे ना तो यहाँ पे मेरे पास डेल्टा टी एफ आ जाएगा कैलकुलेट करके 2.25 केल्विन। कितना आ जाएगा बेटा जी, 2.25 केल्विन। अब ये केल्विन में क्यों आया, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये केल्विन में क्यों आया, क्योंकि केएफ की यूनिट क्या थी, केल्विन किलोग्राम पर मोल। देखो केएफ की यूनिट क्या थी, केल्विन किलोग्राम्स पर मोल। केएफ को मैंने किससे मल्टीप्लाई किया, किससे मल्टीप्लाई किया? मोलालिटी से। मोलालिटी क्या होता है? मोल पर केजी। तो मोल इनवर्स से मोल कैंसिल, किलोग्राम से किलोग्राम कैंसिल, बचा क्या? कैल्विन। तो डेल्टा टीएफ किसमें आ गया? कैल्विन में आ गया। तो बस यही तो बताना था कि कितना freezing point depression होगा। तो हमने बता दिया कितना है, कितना है हमारे पास 2.25 कैल्विन, है ना। तो बेसिकली अगर अब उसने पूछा कि बताओ टीएफ कितना होगा, बताइए टीएफ कितना होगा, तो हमें पता है कि TF naught minus TF ये डेल्टा टीएफ के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है? डेल्टा टीएफ के। अब डेल्टा टीएफ क्या है? 2.25, तो पुट कर दो 2.25, है ना। और टीएफ नॉट कितना है बच्चों? 290, सॉरी 273.15 कैल्विन। कितना है? 273.15, तो ये इधर आ जाएगा माइनस टू पॉइंट टू फाइव, ये किसके इक्वल हो जाएगा? टीएफ के इक्वल हो जाएगा। बस इन दोनों को माइनस कर लो, आंसर आ जाएगा। तो सॉल्व करने पर कितना आएगा? 270.90 कैल्विन के इक्वल आ जाएगा। यानी कि सॉल्यूशन का freezing point कितना हुआ? 270.90 कैल्विन, है ना, 270.90 कैल्विन। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था। ऐसे ही सिंपल से फर्जी फर्जी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब सारी Colligative Properties खत्म हो जाएगी तो NCERT के जो बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन है, कुछ मैं करा चुकी हूँ, वो सारे के सारे हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर पेपर में आ जाए तो एटलीस्ट इस चैप्टर से एक भी नंबर नहीं जाना चाहिए, है ना। चलो बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भी NCERT का ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि मैंने एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट solute लिया, ठीक है बच्चों, मैंने एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट solute लिया और कितना solute लिया? एक ग्राम लिया, है ना। अब उसको मैंने 50 ग्राम बेंजीन में डाल दिया। तो मैंने क्या किया, 50 ग्राम बेंजीन लिया और उस 50 ग्राम बेंजीन में मैंने एक ग्राम solute डाल दिया। अब जैसे ही उस बेंजीन में मैंने एक ग्राम solute डाला और उसके अलावा उसका जो freezing point है वो कितना कम हो गया, इट डिक्रीजेस बाय 0.40। अब एक बाय और टू वाली कहानी समझाई थी मैंने आपको, उसको याद रखना, ठीक है। जो बाय और टू वाली कहानी समझाई थी ना, उसको जरूर याद रखना। अब बाय का मतलब है कि freezing point point four zero by point four zero कम हो गया, है ना। बाय पॉइंट फोर जीरो मतलब पॉइंट फोर जीरो कम हो गया। अगर पहले जीरो था, अब उसमें से पॉइंट फोर जीरो कम हो गया। अब यहाँ पे बेंजीन है तो जीरो नहीं हो सकता, हो सकता है कुछ भी हो, लेकिन जितना पहले था उसका कितना कम हो गया, पॉइंट फोर जीरो। तो एक तरीके से वो हमें क्या दे रहे हैं, वो हमें सीधा सीधा डेल्टा टीएफ की वैल्यू दे रहे हैं, सीधा सीधा डेल्टा टीएफ की वैल्यू दे रहे हैं, है ना। अब उसने बोला कि जो केएफ की वैल्यू होती है बेंजीन के लिए वो होती है 5.1 Two kelvin kilogram per mole. K F की वैल्यू कितनी है? 5.12 केल्विन किलोग्राम पर मोल। हमें solute का मोलर मास निकालना है। हमें क्या करना है? solute का मोलर मास निकालना है, यानी कि M2 की वैल्यू निकालनी है। तो बड़ा ही तो आसान है। देखो डेल्टा टी एफ क्या होता है? K F multiplied by W2 by M2 multiplied by M multiplied by W1 multiplied by thousand, ठीक है, multiplied by W1 multiplied by thousand, है ना। अब M2 आप लोगों को निकालना ही है, M2 निकालना है ना solute का मोलर मास। W1 कितना है? एक ग्राम solute डिसॉल्व कर रहे हैं, है ना, तो W2 कितना है, सॉरी W2 कितना है, एक ग्राम। solvent हम लोगों ने कितना लिया, 50 ग्राम लिया है ना, तो W1 कितना हो गया, 50 ग्राम हो गया। कितना हो गया बेटा जी, 50 ग्राम। डेल्टा टी एफ कितना था, 0.40, और के एफ कितना था, 5.12। तो बस put the value and get the answer. बाकी सारा काम तो मैथ्स का ही है, आप लोगों को कुछ दिमाग लगाना नहीं है, कैलकुलेशन करो आंसर आ जाएगा, है ना। तो M2 को इधर ले जाओ और डेल्टा टी एफ को, डेल्टा टी एफ को इधर ले जाओ, कुछ भी नहीं करना, M2 इधर आ गया, डेल्टा टी एफ इधर आ गया, तो M2 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 5.12 multiplied by 1 multiplied by 1000 divided by, यहाँ पे M2 मुझे निकालना था, डेल्टा टी एफ आना था इसकी जगह, तो 0.40 मल्टीप्लाइड बाय 50 ग्राम्स, है ना। 5.12 multiplied by 1 multiplied by 1000 divided by 0.40 multiplied by multiplied by 50 gram, है ना। तो बस इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर पहले ही आ चुका है, 256 ग्राम पर मोल इसका आंसर होगा, है ना। क्या होगा, 256 ग्राम पर मोल, यानी कि जो मैंने solute लिया था ना उसका मोलर मास कितना आया, 256 ग्राम पर मोल, 256 ग्राम्स पर मोल, है ना। तो ये बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस है जो जनरली हमसे पूछे जाते हैं Depression in freezing point से रिलेटेड, है ना। अब हमारी थर्ड Colligative Properties भी यहाँ पे कंप्लीट हुई। अब जब लास्ट में NCERT के बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे तो साथ साथ सॉल्व करते रहो और सीखते रहो, है ना। अब अगली Colligative Property है बच्चों हमारे पास ऑस्मोसिस, है ना। अब ऑस्मोसिस chemistry की लैंग्वेज में समझने से पहले डेली लाइफ में ना इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आप देख सकते हो, इवन अपने घर में भी जाके एक्सपेरिमेंट कर सकते हो कि एक्चुअल में ये ऑस्मोसिस नाम की चीज है क्या। अब डिफ्यूजन तो बचपन में पढ़ा ही होगा ना, नवीं क्लास में, नाइन्थ क्लास में डिफ्यूजन नाम की चीज पढ़ी होगी। उसमें एक बहुत फेमस एग्जाम्पल भी पढ़ते हो कि अगर कोने पे जाके रूम के अगरबत्ती जलाओ तो अगरबत्ती की स्मेल पूरे रूम में फैल जाती है।
तो क्यों फैल जाती है? उसका रीजन यही है ना, क्योंकि गैस पार्टिकल्स डिफ्यूज कर जाते हैं पूरे रूम में, जिसकी वजह से पूरे रूम में हमें स्मेल आने लगती है। या फिर एक बोर्ड के ऊपर, एक बोर्ड के ऊपर चौक से लिखो और उसको एक महीने के लिए छोड़ दो, वो रब नहीं होगा, जान लगाते रहोगे तब भी रब नहीं होगा। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन यही है कि चौक पार्टिकल्स बोर्ड के ऊपर डिफ्यूज हो गए। तो सॉलिड में भी डिफ्यूजन होता है, है ना, लिक्विड में भी डिफ्यूजन होता है। कैसे? एक पानी, एक ग्लास लो, उसमें पानी भरो, एक ड्रॉप इंक की डालो, तो इंक की पूरी ड्रॉप फैल जाती है ना, उसके अंदर पूरा का पूरा पानी जो है वो नीला हो जाता है। किसकी वजह से? लिक्विड के अंदर डिफ्यूजन की वजह से। तो ये सारे ना डिफ्यूजन के प्रोसेस है। डिफ्यूजन में बेसिकली होता क्या है, जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो मूव करते हैं from high concentration to low concentration. यानी कि अगर मैंने रूम के कोने पे जाके अगरबत्ती जलाई तो वहां पे पार्टिकल्स बहुत ज्यादा है, लेकिन बाकी के रूम में जो गैस के पार्टिकल्स है वो बहुत कम है, है ना। तो कोने से पूरे रूम में फैल गई ना अगरबत्ती की स्मेल, क्योंकि उसके जो गैस के पार्टिकल्स है वो पूरे के पूरे रूम में फैल गए। तो ये सब क्या होता है? डिफ्यूजन होता है, है ना। क्या होता है? डिफ्यूजन। जब पार्टिकल्स लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन पे मूव करते हैं। ये सारी चीजें तो हम लोगों ने पढ़ी है बचपन में, है ना। अब एक्चुअल में हमें तो पढ़ना है ऑस्मोटिक प्रेशर और ऑस्मोसिस के बारे में। तो डेफिनेशन तो सभी को याद है, सबने रट्टा मार रखा होता है। It is a phenomena of movement from solvent to solution side, सभी को याद है, है ना। लेकिन समझना जरूरी है, तो इसलिए ध्यान से सुनो मेरी बात को, या फिर घर पे जाके एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हो। उससे पहले अगर एक दो एग्जाम्पल्स के बारे में मैं बात करूं तो जो, अ, रॉ मैंगोज होते हैं, अगर रॉ मैंगोज को पानी में रखोगे ना वो थोड़े से श्रिंक हो जाते हैं, ठीक है। या फिर जो फूल मुरझा जाते हैं, ठीक है, जो फूल मुरझा जाते हैं अगर उनको फिर से फ्रेश वाटर में रखोगे तो बड़े ही खिलखिला से जाते हैं, है ना। या फिर हम देखते हैं हमारे घर में पौधे होते हैं, जब उनको पानी नहीं मिलता बिल्कुल मुरझा से जाते हैं, लेकिन जैसे ही पानी डाला वो पूरे के पूरे खिलने लगते हैं फिर से। हमारे घर में प्लांट्स होते हैं, है ना। सिमिलर तरीके से बहुत सारे ऐसे प्रोसेसेस हैं जो कि इस ऑस्मोसिस के प्रोसेस पे बेस्ड होते हैं, है ना। अब उसके लिए एक एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, घर पे जाओ, एग सभी खाते होगे, है ना, जो वेजिटेरियन है वो नहीं खाते होगे, बट एग तो खा ही सकते हो। तो पानी लो, एक, एक कंटेनर लो, उसमें वाटर लो, ठीक है, उसमें एग डाल दो, ठीक है। अब एग के ऊपर एक लेयर होती है, एक हार्ड शेल होता है, उसको रिमूव कर देना पहले, है ना। अगर इसको समझना हो तो एग के ऊपर जो एक हार्ड शेल होता है ना उसको रिमूव कर देना। कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर होती है उसके ऊपर, एचसीएल में डिसॉल्व करके, बचपन में रिएक्शन भी पड़ी होगी कार्बोनेट्स की एचसीएल के साथ, है ना। तो बेसिकली एग शेल लो, एग शेल को किस में डाल दो, पानी में डाल दो, वाटर में डाल दो। अब एक और सॉल्यूशन लो, उसमें नमक वाला पानी लो, है ना, नमक वाला पानी यानी कि सॉल्ट सॉल्यूशन लो। क्या लो बच्चों, उसमें सॉल्ट सॉल्यूशन लो और फिर आप उस सॉल्ट सॉल्यूशन में एग को डाल दो, है ना, दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस नजर आएगा। जब एक सिंपल पानी में एग को डालोगे तो कुछ डिफरेंस नजर आएगा, और जब सॉल्ट सॉल्यूशन में एग को डालोगे तो भी कुछ डिफरेंस नजर आएगा, है ना। जब आप सिंपल पानी में एग को डालोगे ना, जब सिंपल पानी में एग को डालोगे तो जो सेल है, जो सेल है वो या तो स्वेल होगा या फिर वो श्रिंक होगा, ठीक है। सेल या तो स्वेल होगा या फिर श्रिंक होगा। तो बताइए, अगर नॉर्मल पानी में एग को डालोगे तो वो स्वेल होगा या फिर श्रिंक होगा? जल्दी से बताइए बेटा जी, जल्दी से बताइए, वो स्वेल होगा या फिर वो श्रिंक होगा? तो वो जो एग होता है ना, नॉर्मल पानी में डालने पर वो स्वेल हो जाएगा। लेकिन वही अगर मैं नमक के पानी में सॉल्ट सॉल्यूशन में उसको डालूं तो वो श्रिंक हो जाएगा, ठीक है। सॉल्ट सॉल्यूशन में उसको डालूं तो वो श्रिंक हो जाएगा। अब ऐसा क्यों होता है, बस वही हमें समझना है। तो इसके होने का जो रीजन है वो है ऑस्मोसिस, है ना। क्या है? ऑस्मोसिस। जब नॉर्मल पानी में डाला तो, तो वो स्वेल हो गया, स्वेल मतलब फूल सा गया, श्रिंक मतलब सिकुड़ जाना, है ना, तो वो सिकुड़ गया, है ना। तो बेसिकली ऐसा क्यों होता है, जरा ध्यान से सुनना। देखो, अब जब मैंने एग को नॉर्मल वाटर में डाला, ठीक है, एग को जब मैंने नॉर्मल वाटर में डाला तो यहाँ पे ना सिर्फ और सिर्फ पानी के छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स और बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। पानी के इस कंटेनर के अंदर ना बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि इस कंटेनर के अंदर जो solvent है, जो solvent है उसका, यानी कि इस कंटेनर के अंदर जो solvent है ना उसका अमाउंट बहुत ही ज्यादा है, solvent का अमाउंट बहुत ही ज्यादा है, है ना। और जो एग है उसके अंदर तो पानी बहुत कम है, उसके अंदर तो पानी बहुत कम है। तो बेसिकली होता क्या है, जो ये पानी, पानी बाहर ज्यादा है अंदर कम है, तो ये पानी क्या करता है, बाहर से इस एग के अंदर चला जाता है। जो वाटर है वो बाहर से एग के अंदर चला जाता है, जिस वजह से पानी, जिस वजह से हमारा एग जो है ना वो स्वेल हो जाता है। क्या हो जाता है? स्वेल हो जाता है। लेकिन सॉल्ट सॉल्यूशन में अगर मैं सॉल्ट सॉल्यूशन लूंगी ना तो पानी तो है ही, लेकिन पानी के साथ साथ उसके अंदर नमक के पार्टिकल्स भी है, नमक के पार्टिकल्स भी है। यानी कि अब यहाँ पे जो वाटर का अमाउंट है, जो वाटर का अमाउंट है वो कम है, वो बहुत ही लेस है, और एग के अंदर वाटर का अमाउंट जो है वो बहुत ही ज्यादा है, पानी का अमाउंट बहुत ही ज्यादा है। तो अगर अंदर पानी ज्यादा है बाहर पानी कम है, तो पानी बाहर से अंदर आएगा ना, यानी कि एग से बाहर निकल के इस कंटेनर के अंदर चला जाएगा। तो अगर पानी बाहर जाएगा यानी कि जो एग है ना एग है वो क्या हो जाएगा? श्रिंक हो जाएगा। एग क्या हो जाएगा? श्रिंक हो जाएगा। तो हमने एक बात नोटिस करी, क्या नोटिस किया कि ऑस्मोसिस के प्रोसेस में, ऑस्मोसिस के प्रोसेस में कौन मूव कर रहा है? जरा ध्यान से सुनना, ऑस्मोसिस के प्रोसेस में कौन मूव कर रहा है? solvent मूव कर रहा है। बिल्कुल ध्यान से याद रखना, रटना नहीं है डेफिनेशन को। solvent मूव कर रहा है ऑस्मोसिस के प्रोसेस में, solvent मूव कर रहा है। solute कभी भी मूव नहीं करता, नमक मूव नहीं करेगा, solvent मूव करेगा। और वो क्यों, नमक क्यों नहीं मूव करेगा उसका रीजन भी बताऊंगी। तो ऑस्मोसिस के प्रोसेस में solvent मूव करता है फ्रॉम हाई solvent अमाउंट, जहां पे solvent की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, टू लो solvent, जहां पे solvent कम है वहां पे, मतलब जहां पे solvent ज्यादा है वहां से कम वाली जगह पे, है ना, जहां पे solvent ज्यादा है वहां से कम वाली जगह पे। अब solvent का ज्यादा होने का क्या मतलब है? सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन क्या है? कम है। सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन कम है। सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन हम सॉल्यूशन की टर्म्स में डिफाइन करते हैं ना। तो जब solute ज्यादा होता है और solvent कम होता है तो कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? ज्यादा। और जब solute कम होता है solvent ज्यादा होता है तो सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? कम। यानी कि हाई solvent अमाउंट से लो solvent अमाउंट तक solvent मूव कर रहे हैं, है ना। उसके अलावा जहां पे लो कॉन्सेंट्रेशन है, और कॉन्सेंट्रेशन किसकी कम है? सॉल्यूशन की कम है। किसकी कम है? सॉल्यूशन की कम है। और कहां पे जा रहे हैं? जहां पे सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन बहुत ही ज्यादा है। From low concentration of solution to high concentration of solution. तो बेसिकली दो डेफिनेशन है, है ना। पहली definition, the movement of solvent molecules from a place where there is high concentration, high amount of solvent to low amount of solvent, है ना। Second definition, the movement of solvent molecules from low concentration of solution to high concentration of solution, है ना। अब आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा ये। अब पहली बात, एक और बात यहाँ पे रह गई कि solute क्यों नहीं मूव किया, इसमें sodium chloride भी तो था, वो क्यों नहीं मूव किया। तो बच्चों देखो, मेरे पास जो ऑस्मोसिस होता है ना, जो ऑस्मोसिस होता है वो एक मेम्ब्रेन के थ्रू होता है जिसका नाम होता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। क्या होता है? Semi permeable membrane. अब ये सेमी परमिएबल का क्या मतलब है? देखो, सेमी का मतलब होता है आधा, है ना, परमिएबल का मतलब होता है पास होने देना। मतलब कि नाम ही बता रहा है एक ऐसी मेम्ब्रेन जो कि solvent को तो पास होने दे लेकिन वो solute को पास होने नहीं देती, है ना। ऐसी मेम्ब्रेन जिसके अंदर, अब ऐसी जो मेम्ब्रेन उनके अंदर छोटे छोटे क्या होते हैं, पोर साइज होते हैं, ठीक है, इस तरीके के कुछ पोर साइज होते हैं।
अब ये जो पोर साइज होते हैं ना, वो कुछ इसी अकॉर्डिंग होते हैं कि ये solvent को तो पास होने देती है, solvent को तो पास होने देती है, लेकिन solute को पास होने नहीं देती। तो इसीलिए पानी तो मूव कर गया, पानी तो घूम गया, पानी तो चला गया, लेकिन नमक नहीं, नमक नहीं क्रॉस कर पाया मेम्ब्रेन को, है ना। तो आई होप आप लोगों को समझ में आएगा। तो पूरी डेफिनेशन यही है, the movement of solvent molecule through an SPM from a low concentration solution to a high concentration of solution, है ना। बस यही होती है हमारे पास ऑस्मोसिस की डेफिनेशन। एक बार ये फिगर और देख लो। देखो इस फिगर में क्या था, आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये जो ब्लू कलर है ना, ब्लू कलर क्या है, ये solute पार्टिकल्स है। क्या है, solute पार्टिकल, और बाकी जगह पे पानी भरा हुआ है। तो यहाँ पे solute का अमाउंट बहुत ज्यादा है, तो ये क्या है, हाई कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है। क्या है बेटा जी, हाई कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। यहाँ पे तो देखो ब्लू वाली बॉल्स कितनी कम है ना, यानी कि solute का अमाउंट बहुत कम है ना, तो बेसिकली यहाँ पे solute कम है, तो लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो ऑस्मोसिस क्या होता है, सॉल्यूशन के लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन पे मूव करना, यानी कि पानी यहाँ से यहाँ मूव करेगा थ्रू दिस मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन से जाता हुआ मूव करेगा। और अगर पानी यहाँ जाएगा तो यहाँ पे पानी कम हो जाएगा ना, और यहाँ पे पानी बढ़ जाएगा, तो इधर पानी बढ़ गया, इधर पानी कम हो गया। और ऐसा क्यों हुआ, ऑस्मोसिस की तरह हुआ, नेचुरल प्रोसेस है, ऐसा होगा ही होगा, है ना, ऐसा होगा ही होगा, ठीक है। तो अभी बच्चों हम लोगों ने सिर्फ ऑस्मोसिस के बारे में बात करी। अब एसपीएम भी कई टाइप्स की होती है, बुक में गिवन होती है, तो वो हम लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब अगली Colligative Properties जो है ऑस्मोटिक प्रेशर, जो हमारे लिए मेन है, वो हम लोग अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। उसका कुछ उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे आप सभी को, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में। बाय बाय बच्चों, टेक केयर, गुड नाइट। हाँ, और एक और चीज, आप लोगों की ट्वेल्थ क्लास में है आप लोग, तो मास्टर क्लास है नौ बजे, तो जरूर अटेंड करिए। तो मिलते हैं अगली क्लास में। बाय बाय बच्चों, टेक केयर, गुड नाइट।